इस वीडियो में मजा आ जाएगा दोस्तों। यहाँ पे हम फ्रेंच इन इंडिया के बारे में बात करेंगे और खासकर यहाँ पे बात किसकी होगी, फर्स्ट और सेकंड कर्नाटिक वॉर में। और सेकंड कर्नाटिक वॉर में एक चीज हुई थी सीज ऑफ आरकोट, जो कि 1751 में हुई थी। रॉबर्ट क्लाइव ने उस सीज को लीड किया था और तब से आप देखेंगे कि रॉबर्ट क्लाइव एक बहुत इंपॉर्टेंट फिगर बन के उभरेगा ईस्ट इंडिया कंपनी में। प्लस इस वीडियो में हम लोग और चीजें भी देखेंगे, जैसे foundation of French centres in India, early setbacks to French East India Company. तो बहुत जबरदस्त वीडियो आने वाली है ये। इसमें फ्रैंकोइस ड्यूप्लेक्स का रोल भी देखेंगे और कैसे फ्रैंकोइस ड्यूप्लेक्स का जो कैरियर है इंडिया में वो खत्म होगा। इन सब चीजों की बात करेंगे दोस्तों। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगेगी। आगे बढ़ने से पहले लाइक का बटन जरूर दबा दें और हर वीडियो में जो मैं कहता हूं, एक ये brief history of modern India की किताब को खरीद जरूर लीजिए। बहुत अच्छी किताब है, दो तीन सौ चार सौ जाने कितने रुपए की होगी, बहुत ही सस्ती है, कोई खास पैसे नहीं और बहुत यूजफुल है। तो खरीद के इसकी हार्ड कॉपी अपने सामने रखें और फिर मेरे साथ बैठ के इसे पढ़ें। लाइक जरूर दबा दीजिएगा वीडियो पर, लाइक बटन दबा दीजिए आगे बढ़ने से पहले। अब सबसे पहले देखते हैं कि भाई ये देखिए फ्रेंच पावर शुरू कैसे हुई। देखिए फ्रेंच जो किंग्स थे ना, जो लुई लीनिएज के किंग्स चले आ रहे थे, लुई 12, लुई 13, लुई 14, इन सब का बहुत शुरू से मन था कि भाई ईस्ट में जो कॉमर्स हो रहा है उसमें हम पार्टिसिपेट करें। आप देखोगे कि इंडिया में सबसे लेट अगर कोई ईस्ट इंडिया कंपनी घुसी है तो वो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी है। सबसे लेट इंडिया में घुसने वाली कंपनी है फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी। और ये आए किस लिए थे? ये ट्रेड पर्पसेस के लिए आए थे। ये जो French East India Company India में आई, ये किस किंग के दौरान बनी? तो ये बनी लुई 14 के दौरान। लुई 14 मोनार्च थे, टोटलिटेरियन डिक्टेटर रिजीम था इनका, किसी भी तरीके का ह्यूमन राइट्स कुछ भी नहीं था उस समय फ्रांस पे। जो ये राजा बोलता था, जो एलीट नोबिलिटी बोलती थी वही होता था। इनका एक बड़ा फेमस मिनिस्टर था जिसका नाम था कॉलबर्ट। कॉलबर्ट ने कंपनी बनाई, कंपनी का नाम था कॉम्पैग्नी डेस इंडेस ओरिएंटेलिस। इसको आप इंग्लिश वर्जन है फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी। 1664 में ये कंपनी बनाई। इस कंपनी के बनने में किंग भी बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड था। किंग का मन था कि भाई ये कंपनी जाए ईस्ट में और कुछ पैसा वैसा कमा के दे हमको। तो इस कंपनी को, इस आपकी कॉम्पैग्नी डेस इंडेस ओरिएंटेलिस को कितने साल की मोनोपोली दी गई? 50 साल की मोनोपोली। 50 साल के लिए किंग ने बोल दिया इस कंपनी को कि आप जाइए, आप ट्रेड करिए, आप फ्रेंच एम्पायर के बेसिस पे किसी कंट्री को, किसी भी टेरिटरी को ऑक्यूपाई कर सकते हैं, कैसे भी ट्रेड कर सकते हैं इंडियन ओशन में, पैसिफिक ओशन में। साफ साफ दे दिया गया। इस कंपनी के कंट्रोल में आप देखेंगे मदागास्कर बहुत दिनों तक रहा दोस्तों।
ओके, फिर धीरे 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 करके आप देखेंगे 1667 में एक एक्सपेडिशन जाएगा इंडिया की तरफ। इस एक्सपेडिशन को लीड कौन करेगा? फ्रैंकोइस कैरोन। ओके, और जब ये फ्रैंकोइस कैरोन पहुंचेंगे इंडिया में, तो इंडिया में जो पहली आपकी कम, जो पहली फैक्ट्री बनेगी फ्रांस की इंडिया में, वो बनेगी आपकी कहां पे? वो बनेगी सूरत में। इसी फ्रैंकोइस कैरोन के साथ मर्सरा नाम का भी एक आदमी गया था, वो एक पर्शियन था, उसने भी एक फ्रेंच फैक्ट्री बनाई कहां पे? मसूलीपट्टनम में 1669 में। ये मसूलीपट्टनम की फैक्ट्री उसने बनाई परमिशन लेने के बाद किससे? सुल्तान ऑफ गोलकोंडा से। तो आप देखेंगे फ्रेंच भी घुसे इंडिया में। अब आप देखोगे दोस्तों मेजर सक्सेस कब मिली इन फ्रेंच को? मेजर सक्सेस इनको मिलेगी 1673 में। 1673 में दोस्तों एक फ्रेंच, सॉरी, एक मुगल गवर्नर था बंगाल का, मुगल का सूबेदार था, इनका नाम था शाइस्ता खान। शाइस्ता खान की बात मैंने पिछले वीडियो में भी की थी। ये जो शाइस्ता खान था इसको औरंगजेब ने अपॉइंट किया था। एक्चुअली ये औरंगजेब का मैटरनल अंकल था, यानी कि औरंगजेब की मां की साइड से अंकल था इसका, आप कह लीजिए मामा औरंगजेब का। तो इसको बंगाल की सूबेदारी दी गई थी और इस शाइस्ता खान ने इस फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी को यह परमिशन दी कि कलकत्ता के पास एक जगह है जिसका नाम है चंदर नगौर, तो चंदर नगौर में ये फ्रेंच अपनी फैक्ट्री को स्टैब्लिश कर सकते हैं। इस बात की परमिशन इनको मिल गई शाइस्ता खान से। फिर ये अब तक का, मैं आपको हल्का फुल्का प्रोग्रेस बता रहा हूं कैसे फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी आगे बढ़ेगी इंडिया में। इसके बाद पौंडीचेरी की शुरुआत कैसे हुई। देखिए पौंडीचेरी हमेशा से आप कह सकते हैं फ्रेंच का एक बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर रहा है। पौंडीचेरी बना कैसे, तो इसकी शुरुआत होती है 1673 में। 1673 में पर्सन था शेर खान लोडी। ये शेर खान लोडी गवर्नर था वली कोंडापुरम का। ये वली कोंडापुरम आता था बीजापुर सुल्तान के अंदर, उसका गवर्नर था शेर खान लोडी वली कोंडापुरम का। वली कोंडापुरम के गवर्नर शेर खान लोडी ने एक जनरल थे फ्रांस के फ्रैंकोइस मार्टिन, इस फ्रैंकोइस मार्टिन को इन्होंने परमिशन दी कि ये एक साइट बना सकते हैं, साइट फॉर अ सेटलमेंट। ये जो फ्रैंकोइस मार्टिन था ये मसूलीपट्टनम फैक्ट्री का डायरेक्टर था, फ्रेंच में था, फ्रेंच फोर्सेस में था ये। और इसको ये परमिशन दी शेर खान लोडी ने कि आप अपने सेटलमेंट के लिए एक साइट बना लो मेरे इलाके में। तो ये साइट बनाई गई कौन सी, इस साइट का नाम पड़ा दोस्तों पौंडीचेरी। पौंडीचेरी को बनाया गया 1674 में और पौंडीचेरी को बहुत तेजी से डेवलप भी किया गया। और बाद में देखेंगे कि उस समय पे कैरोन, कैरोन देखा ना यहां पे आपने दोस्तों, फ्रैंकोइस कैरोन, तो फ्रैंकोइस कैरोन था पहले आपका governor French East India Company का। फ्रैंकोइस कैरोन को रिप्लेस करके अब एक पर्सन गवर्नर बनेगा जिसका नाम है आपका फ्रैंकोइस मार्टिन।
तो now Francois Martin will be the governor of French East India Company. और इस फ्रैंकोइस मार्टिन ने, ये देखिए, इस फ्रैंकोइस मार्टिन ने पौंडीचेरी को स्टैब्लिश करने के बाद बहुत जगहों पे फ्रेंच की फैक्ट्रीज लगाई। तो कराईकल में भी फ्रेंच की फैक्ट्री लगी, माहे, बालासोर, कासिम बाजार जो कि बंगाल में था, यहाँ पे फ्रेंच की ईस्ट इंडिया कंपनी की फैक्ट्रीज लगी, ट्रेडिंग सेंटर्स को डेवलप किया गया। पौंडीचेरी भी बहुत तेजी से डेवलप हो रहा था और पौंडीचेरी इतनी तेजी से डेवलप हुआ कि फ्रेंच एम्पायर का एक इंपॉर्टेंट पार्ट बन गया। अब देखिए, फ्रेंच ने लगातार प्रोग्रेस नहीं की, इनको बहुत सारे सेटबैक्स भी मिले हैं और सेटबैक मिले इनको जब ये दूसरी ईस्ट इंडिया कंपनी से टक्कर में आए। तो सबसे पहले जो फ्रेंच है, इनका जो लड़ाई शुरू हुई वो लड़ाई शुरू हुई डच के साथ। डच के साथ इनकी लड़ाई हुई। देखिए, डच का ईस्ट इंग्लिश के साथ बीच में एक अलायंस हो गया था, उसके चलते डच ने पौंडीचेरी नाम की जगह पे अटैक किया और पौंडीचेरी पर कब्जा कर लिया सोलह सौ तिरानवे में। और जैसा कि मैंने बताया, पौंडीचेरी को सोलह सौ चौहत्तर में अक्वायर किया था। एक्चुअली खाली जगह पड़ी थी, पौंडीचेरी को बसाने का जो पूरा क्रेडिट जाता है वो फ्रेंच को जाता है। तो इन्होंने पौंडीचेरी को बसाया। 1693 तक एक इंपॉर्टेंट टाउन बन गया था पौंडीचेरी। 1693 में डच ने लड़ाई करके पौंडीचेरी छीन लिया, किससे? फ्रांस से। फिर आप देखोगे कि एक ट्रीटी होगी जिसका नाम था treaty of Ryswick, R Y S W I C K. तो ये जो ट्रीटी थी ऑफ राइसविक, ये हुई सितंबर सोलह सौ सत्तानवे में। और इस ट्रीटी में यह बोला गया कि भाई जो पौंडीचेरी है ये पौंडीचेरी फ्रांस को वापस कर दिया जाएगा, ये कहा गया। लेकिन फिर भी ये जो डच थे इन्होंने भी चालूपना दिखाया और अगले डेढ़ दो साल तक पौंडीचेरी वापस नहीं किया। फिर एंड में आप देखोगे सोलह सौ अंठानवे के एंड सोलह सौ निन्यानवे आते आते पौंडीचेरी वापस मिल जाएगा फ्रेंच को। उसके बाद फिर पौंडीचेरी में बहुत सारा आप कह सकते हैं कि फ्लोरिश करेगा, बहुत सारा डेवलपमेंट होगा। जो फ्रांस थे, फ्रांस वाले जो लोग थे, फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग थे, जहां पे अपने सेटलमेंट बना रहे थे, ट्रेड सेंटर्स बना रहे थे, ऑब्वियसली बात है उस जगह को वो लोग डेवलप करेंगे, डेवलप हो रहा था। फिर आप देखोगे दोस्तों एक और बवाल हो गया। France French East India Company ने शुरुआत में इंडिया में गलती नहीं की, बट ऑब्वियसली बात है फ्रांस, इंग्लैंड, ये जो यूरोपियन पावर्स थी दुनिया भर में इन्वॉल्व थी, केवल इंडिया में इन्वॉल्व नहीं थी। इंडिया तो इनका एक स्फीयर ऑफ एक्शन था, ये नॉर्थ अमेरिका में भी इन्वॉल्व थी, ये अफ्रीका में भी इन्वॉल्व थी। तो आप देखोगे कि यूरोप में एक वॉर शुरू हो जाएगा जिसको बोला जाता है वॉर ऑफ स्पेनिश सक्सेशन। ये वॉर ऑफ स्पेनिश सक्सेशन चलेगा 1701 से लेके 1714 तक। इसमें कुछ आइडियोलॉजिकल क्लैशेस हो जाएंगे लीडरशिप को लेके। तो एक राजा मरा, उस राजा के मरने के बाद उसकी गद्दी पे कौन बैठेगा? एक, एक राजा था वो मर गया, उसका कोई बेटा नहीं था, तो उसकी गद्दी पे कौन आगे बिखुइत करेगा, कौन बैठेगा, इसके चक्कर में एक आइडियोलॉजिकल क्लैश हो गया और वॉर ऑफ स्पेनिश सक्सेशन छिड़ गया। 1701 से लेके 1714 तक ये वॉर चला।
इसके चलते फ्रांस को इंडिया में बहुत नुकसान हुआ और इंडिया में फ्रांस की बहुत सी टेरिटरी चली गई। तो सूरत चला गया, मसूलीपट्टनम चला गया, बंतम आइलैंड थे इंडोनेशिया के, वो चले गए इनके हाथों से। तो स्पेनिश वॉर ऑफ सॉरी जो वॉर ऑफ स्पेनिश सक्सेशन था जो कि यूरोप में हो रहा था, उसका इफेक्ट फ्रांस पे पड़ा इंडिया में। फिर एक जो सबसे बड़ा सेटबैक लगा फ्रेंच को, इनका जो एबल गवर्नर था फ्रैंकोइस मार्टिन, इसकी मृत्यु हो गई 31 दिसंबर 1706 को। तो इस समय पे लगा कि भाई फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी को काफी झटके लग चुके हैं, लेकिन झटकों के बाद भी लोग उठते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी भी उठी। इसका हुआ रीऑर्गेनाइजेशन, और रीऑर्गेनाइजेशन हुआ इसका 1720 में, और उसको बाद जो इसको नाम दिया गया वो था perpetual company of the Indies. Perpetual का मतलब क्या होता है कि कभी ना खत्म होने वाला, हमेशा रहेगा। तो perpetual company of the Indies बन गया। और आप देखोगे कि 1720 से लेके 1742 के बीच में दो बड़े इन्फ्लुएंशियल और एबल गवर्नर थे, एक था लेनोर, एक था ड्यूमस। तो इस लेनोर और ड्यूमस की एफिशिएंट और वाइज लीडरशिप के अंदर फ्रेंच कंपनी फिर से अपनी ताकत को बढ़ाएगी, और प्लस फ्रेंच कंपनी को बाकी जगहों से भी सपोर्ट था। तो जो मॉरिशस नाम का आइलैंड है आपका इंडियन ओशन में, जो आज की डेट में एक अलग कंट्री है, बहुत beautiful country, on arrival visa Indians के लिए जाइए घूमने। फिर एक यूनियन आइलैंड है इसी मॉरिशस के पास, ये यूनियन आइलैंड भी आपका साउदर्न इंडियन ओशन में। इन दोनों जगहों पे फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का राज था। तो इस जगह की लीडरशिप ने भी इंडिया में जो English East India company, India में जो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसकी मदद की। तो भाई लेनोर और ड्यूमस ये इंडिया में राज कर रहे थे, इनका राज बहुत वाइज था, एफिशिएंट था, इफेक्टिव था, और साथ साथ मॉरिशस और रीयूनियन की जो फ्रेंच फोर्सेस थी इनका भी सपोर्ट था। तो सब कुछ अच्छा चल रहा था। चीजें बिगड़नी शुरू होंगी 1740 के बाद। 1740 के बाद चीजें कैसे बिगड़नी होंगी? जब शुरू होगा तीन वॉर, किसके बीच में? इंग्लैंड की ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में और फ्रांस की फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में। इनको कर्नाटिक वॉर्स बोला गया। एक्चुअली में इसकी शुरुआत हुई थी war of the Austrian succession से। इस पे हम थोड़ी देर में आते हैं। अब देखिए बात यह दोस्तों कि क्लैश तो होना लाजमी था, दोनों लोग ट्रेड करने के लिए आए थे। फ्रांस की जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो भी ट्रेड करने आई थी, ब्रिटेन की जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो भी ट्रेड करने आई थी। अब, अब जब आप ट्रेड करोगे तो ऑब्वियसली बात है ट्रेड में पैसा इन्वॉल्व, पैसा इन्वॉल्व है तो लड़ाई होगी ही होगी। फिर इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भी ये मोटो था और French East, French East India company का भी ये मोटो था कि टेरिटरी को एक्वायर करो। जब आप टेरिटरी को एक्वायर कर लेते हो, जब आप किसी जगह पे अपना पॉलिटिकल कंट्रोल कर पाते हो, राज स्थापित कर पाते हो, उसके बाद आप उसको बहुत आराम से कंट्रोल कर लेते हो। तो दोनों में वॉर छिड़ गया। वॉर छिड़ने की जो शुरुआती वजह थी वो इंडिया से नहीं उभरी, वो उभरी the war of Austrian succession से।
वॉर ऑफ ऑस्ट्रियन सक्सेशन में क्या हुआ दोस्तों, अब ये वर्ल्ड हिस्ट्री का पार्ट है, यहां बताना जरूरी नहीं है, मैं हल्का फुल्का बताता हूं कि जो ऑस्ट्रिया के जो राजा थे, हैब्सबर्ग मोनार्ची थी, उसका राजा मर गया, उस राजा की बेटी गद्दी पे बैठी, तो वहां पे यूरोपियन पावर्स थी, बाकी उनको प्रॉब्लम हो गई कि भाई एक लेडी गद्दी पर कैसे बैठ सकती है। एक सेलिक लॉ था, उसके चलते एक लेडी, एक औरत गद्दी पे नहीं बैठ सकती। तो भाई यूरोप में कुछ पावर ग्रुप्स बढ़ गए, तो ब्रिटेन बोलने लगा नहीं एक लेडी गद्दी बैठ सकती है, बाकी कंट्रीज बोलने लगी नहीं बैठ सकती, लड़ाई चल गई। तो एक तरफ पे इंग्लैंड था लड़ाई में, दूसरी तरफ पे फ्रांस था। तो वो जो लड़ाई छुड़ी आपकी वॉर ऑफ ऑस्ट्रियन सक्सेशन, जो कि चलेगा 1740 से लेकर 1748 के टाइम पीरियड में, इसका जो इंडियन वर्जन देखने को मिलेगा इंडिया में, इसको बोला जाएगा फर्स्ट कर्नाटिक वॉर। तो इंडिया में क्या हुआ, फर्स्ट कर्नाटिक वॉर। ये जो ऑस्ट्रियन वॉर ऑफ सक्सेशन होगा ये सेवन इयर्स वॉर है और 1748 में खत्म हो जाएगा ट्रीटी ऑफ एक्सला चैपल से। तो ये आठ साल इंडिया में चला फर्स्ट कर्नाटिक वॉर। देखते हैं क्या हुआ भाई। इस फर्स्ट कर्नाटिक वॉर ने बहुत कुछ डिसाइड किया। कैसे डिसाइड किया सब बताता हूं आपको। 1740 में दोस्तों आपको मैंने बताया था कि हैदराबाद के निजाम कौन थे, असफ जाह, निजाम उल मुल्क असफ जाह इनका नाम था। पहले ये मुगल कोर्ट में गवर्नर थे, सॉरी मुगल कोर्ट में ये बहुत इंपॉर्टेंट नोबिलिटी को बिलोंग करते थे, एक इंपॉर्टेंट नोबल थे। बाद में ये हैदराबाद चले गए, वहां पे जाके गवर्नर बन गए। 1722 से लेकर 1748 तक इन्होंने राज किया। 1740 में निजाम असफ जाह हैदराबाद में रूल कर रहे थे। सिचुएशन काफी गड़बड़ थी, कंफ्यूज थी, काफी लड़ाइयां हो रही थी। तो आप देखोगे कि निजाम की लड़ाई मराठा से भी हो रही है। फिर आप देखोगे जो डेक्कन पेनिनसुला है दोस्तों अपना, उसका जो ईस्टर्न एज है वो है कोरोमंडल कोस्ट। तो कोरोमंडल कोस्ट में छोटे मोटे राज थे, तो मैसूर था, कोचीन था, ट्रेवनकोर था। वहां पे एक पुराना विजयनगर अंपायर एग्जिस्ट कर रहा था in one form of the other. छोटा छोटा सा एक विजयनगर अंपायर जो था, उनके जो रेमिनेंट्स थे वो वहां पे राज कर रहे थे। फिर आप देखोगे दोस्तों कि और छोटे छोटे स्टेट्स थे मालाबार कोस्ट पे, तो मदुरई था, थंजौर था, त्रिचनापल्ली था, ये सब चीजें थी दोस्तों। फिर जो सिचुएशन थी डेक्कन में काफी ज्यादा कंफ्यूज थी। निजाम असफ शाह मराठा से लड़ रहे थे, निजाम असफ शाह काफी बूढ़े हो गए थे। तो जब आदमी बूढ़ा हो जाता है, वो मरने वाला होता है, तो ऑब्वियसली बात उसकी कोर्ट में पॉलिटिक्स चलने लगती है, ये मरेगा बुढ़ा तो कौन बैठेगा गद्दी पे, सीधी बात है। तो अजीब सा माहौल हो रखा था और एक पावर वैक्यूम था साउथ में। साउथ में आप देखोगे मराठा स्ट्रांग थे, 1740 की बात थी और अब तक मराठा काफी स्ट्रांग हो चुके थे पेशवा के अंदर। 1740 के बाद भी मराठा स्ट्रांग होंगे, 1761 तक मराठा स्ट्रांग रहेंगे, 1761 में वो अहमद शाह अब्दाली से हार के कमजोर पड़ जाएंगे। लेकिन इस समय पे 1740 में मराठा बहुत स्ट्रांग थे, हैदराबाद का भी स्टेट बहुत स्ट्रांग था, बट हैदराबाद के अलावा डेक्कन में ऐसा कोई स्टेट नहीं था जो बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो। और इस समय पे ईस्टर्न इंडिया में खासकर बंगाल और जो नॉर्दर्न सरकार वाला जो इलाका था वहां पे इंग्लिश स्ट्रांग हो चुके थे। तो अब आप देखोगे कि 1740 के बाद इनकी जो तबीयत थी, निजाम असफ शाह की जो तबीयत थी वो काफी खराब थी। बाद में देखोगे कि जब इनकी मृत्यु होगी ना तो बवाल बैठ जाएगा। बवाल कैसे बैठेगा? जैसे ही निजाम असफ जाह की मृत्यु होगी वैसे ही जो हैदराबाद स्टेट की ताकत है वो डिक्लाइन होने लगेगी, तो मुस्लिम एक्सपेंशनिज्म खत्म हो जाएगा। क्योंकि एक मुस्लिम स्ट्रांग पावर थी उस समय पे साउदर्न इंडिया में, वो थे निजाम असफ जाह, जो कि हैदराबाद के रूलर थे। और जैसे ही हैदराबाद का पावर वैक्यूम हटेगा वैसे ही English East India Company active हो जाएगी, क्योंकि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी तो अब अपने पॉलिटिकल कंट्रोल को इंडिया में बढ़ाना ही चाहती थी। फिर मराठा, मराठा किंगडम था, छोटे थंजौर जाम की जो जगह है ना दोस्तों, वहां पे मराठा का राज था, छोटी सी जगह पे, आसपास के इलाके में नहीं था। तो मराठा, मराठास के जो पेशवा थे वो भी बहुत स्ट्रांग थे। उनको लगा कि अगर ये हमारे थंजौर वाले इलाके में कोई घुसता है तो हम भी लड़ेंगे। हालांकि बहुत बड़ा इलाका डेक्कन में मराठास के अंदर नहीं था, बट थंजौर वाला इलाका इनके अंदर था। इस सारे कंफ्यूजन में शुरू होगा फर्स्ट कर्नाटिक वॉर 1740 से 1748, 1740 से 1748 तक चलेगा ये फर्स्ट कर्नाटिक वॉर। देखते हैं फर्स्ट कर्नाटिक वॉर शुरू कैसे हुआ। यहां पे देखिए दोस्तों, होगा क्या, निजाम उल मुल्क असफ जाह की डेथ होगी 1748 में। तो निजाम उल ये असफ जाह जो है, जब ये मरेंगे तब शुरू होगा सेकंड कर्नाटिक वॉर। ये याद रखिएगा, ये जो फर्स्ट कर्नाटिक वॉर था ना, this was a war because of intrigues of English East India Company, French East India Company. Problem ये हुई कि जब वॉर छिड़ गया यूरोप में, ठीक है, यूरोप में वॉर छिड़ा, तो उस समय पे इंडिया में जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी अंग्रेजों की, वो ज्यादा स्ट्रांग थी, और जो फ्रांस की ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो थोड़ी कमजोर थी। तो जो फ्रांस थे, फ्रेंच थे, इंडिया में वो लड़ना नहीं चाहते थे, but English East India Company ने बोला कि हम अगर यहाँ पे ताकतवर हैं, और वैसे भी हमारी कंट्री तो फ्रांस के साथ लड़ ही रही है, तो अगर हम इंडिया में ताकतवर हैं तो हम इन फ्रेंच को अटैक करेंगे। तो इंग्लिश नेवी, एक बार्नेट नाम के कमांडर थे इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के, उन्होंने कुछ फ्रेंच, फ्रेंच शिप्स पे कब्जा कर लिया, उस फ्रेंच शिप्स के कुछ कमांडर्स को मार दिया गया। तो फ्रेंच लीडरशिप को भी गुस्सा आया। उस समय पे डुप्लेक्स बहुत एक्टिव थे इंडिया में। डुप्लेक्स ने क्या किया कि मद्रास पे कब्जा कर लिया। तो मद्रास पे 1746 में अटैक करके फ्रांस वाले कब्जा कर लेंगे। तो सिचुएशन जो थी वो काफी बिगड़ रही थी। अच्छा, यहां पे फ्रांस भले ही इंडिया में कमजोर था, बट फ्रांस को मदद थी। फ्रांस को मदद कहां से थी? फ्रांस को मदद थी मॉरिशस से। मॉरिशस को उस समय बोला था आइल ऑफ फ्रांस। आज भी अगर आप विकिपीडिया में सर्च मारोगे तो आइल ऑफ फ्रांस, तो ऑब्वियसली बात है ब्रैकेट में आपको मॉरिशस दिखाई देगा। तो आइल ऑफ फ्रांस एक्चुअली में मॉरिशस ही था। तो भाई मॉरिशस का जो फ्रेंच गवर्नर था, फ्रांस के कंट्रोल में था, उसकी लगातार मदद थी फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी को। तो पहले अंग्रेजों ने फ्रांस के शिपों पर अटैक किया, बदलों में फ्रांस ने मद्रास पे अटैक किया।
तो भाई फर्स्ट कर्नाटिक वॉर शुरू हो गया। फर्स्ट कर्नाटिक वॉर आप देखोगे 1748 में treaty of Aix la Chapelle file होगी, साइन होगी। और ट्रीटी ऑफ एक्सले चैपल के चलते जो हैब्सबर्ग मोनार्की की जो डॉटर थी उसको बोला जाएगा कि हाँ भाई आप गद्दी पे बैठ सकते हैं, इंग्लैंड जीत जाएगा। जब इंग्लैंड जीत जाएगा दोस्तों तो आप देखो किस तरीके का अरेंजमेंट बैठेगा। नॉर्थ अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका में फ्रांस को बहुत सारी टेरिटरी लौटा देगा इंग्लैंड, और बदले में फ्रांस इंडिया में जो मद्रास ऑक्यूपाई किया था ना, उस मद्रास को लौटा देगा इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। समझ गए क्या हुआ? Treaty of Aix la Chapelle sign हुई जिसमें फ्रांस और इंग्लिश ने बैठ के आपस में समझौता किया। समझौते में क्या निकला कि नॉर्थ अमेरिका में, अमेरिका में इंग्लिश ने जो फ्रांस की टेरिटरी को कब्जाया था वो टेरिटरी फ्रेंच को वापस कर दी जाएंगे। बदले में फ्रांस ने जो मद्रास को कब्जा किया था इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का, उसको फ्रांस वापस कर देगा इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे तो इंडिया में घाटे में रहेगा फ्रांस और फायदे में रहेगा ब्रिटिशर्स। यहां पे एक बहुत इंपॉर्टेंट वॉर है दोस्तों, फर्स्ट कर्नाटिक वॉर के अंदर एक छोटा सा बैटल है, इसको बोला जाता है battle of Saint Thome. This is the most important factor जो कि आपको फर्स्ट कर्नाटिक वॉर में जानना है। ये जो सेंट थॉम था ये मद्रास में था। ये बैटल किसके किसके बीच में लड़ा गया था? एक तरफ थी फ्रेंच फोर्सेस, फ्रेंच की आर्मी, और दूसरी तरफ कौन था? दूसरी तरफ था अनवरुद्दीन की आर्मी। और ये अनवरुद्दीन कौन था दोस्तों? ये अनवरुद्दीन था नवाब ऑफ कर्नाटक। तो कर्नाटक का नवाब था ये अनवरुद्दीन। दोनों में छिड़ी जंग। जो नवाब ऑफ कर्नाटक था ये अनवरुद्दीन, इसकी आर्मी थी बहुत बड़ी। इसकी आर्मी का कमांडर कौन था? महफूज खान। तो अनवरुद्दीन की आर्मी का कमांडर था महफूज खान, और फ्रेंच फोर्सेस की आर्मी का कमांडर था कैप्टन पैराडाइज। दोनों में लड़ाई चढ़ी और आप देखोगे महफूज खान लेड आर्मी जो कि अनवरुद्दीन की आर्मी थी वो हार जाएगी और फ्रेंच आर्मी यहां पे जीत जाएगी। ये जो लड़ाई हुई थी दोस्तों, ये सेंट थोम, ये जो मद्रास में चेन्नई के आसपास जो अदियार नदी बहती है ना, तो अदियार नदी के बैंक्स पे हुई थी ये लड़ाई। और जब इस लड़ाई में देखा कि भाई ये अनवरुद्दीन की आर्मी हार गई, कैप्टन पैराडाइज फ्रेंच की आर्मी जीत गई, तो उस समय पे यूरोपियन ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, जो फ्रेंच की ईस्ट इंडिया कंपनी थी, जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी है, इनकी आंखें खुल गई। इनको लगा कि भाई फ्रांस की छोटी सी आर्मी ने इतनी बड़ी इंडियन आर्मी को हरा दिया। तो अब इनको समझ में आया कि यूरोपियन डिसिप्लिन्ड आर्मी भले ही छोटी हो, वो बड़ी इंडियन आर्मी को हरा सकती है। उनके पास मॉडर्न मीन्स ऑफ वॉरफेयर थे।
फिर यहाँ पे यह भी समझ में आया कि फ्रांस की नेवल फोर्स तगड़ी थी, पीछे से बताया ना फ्रेंच गवर्नर ऑफ मॉरिशस का सपोर्ट था, तो उसने भी फ्रांस की मदद की। तो ये था ओवरऑल फर्स्ट कर्नाटिक वॉर जिसमें फ्रांस जीत गया, ठीक है। और उस फ्रेंच ने किसको हरा दिया? महफूज खान की आर्मी को हरा दिया। एक्चुअली सुल्तान नवाब ऑफ कर्नाटक से मदद मांगी थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने नवाब ऑफ कर्नाटक से बोला था आप हमारी मदद करें इस वॉर में, और अनवरुद्दीन जो कि उनका अलाई था उसने मदद की, बट वो हार गया कैप्टन पैराडाइज से। लेकिन एंड में देखेंगे कि भाई ट्रीटी ऑफ एक्सले चैपल हो जाएगा, जिसमें नॉर्थ अमेरिका में फ्रेंच को उनकी टेरिटरी वापस कर दी जाएगी और इंडिया में जो Madras English East India Company को वापस कर दिया जाएगा। ये था भाई आपका फर्स्ट कर्नाटिक वॉर। सबसे जरूरी चीज है भाई आपका सेकंड कर्नाटिक वॉर दोस्तों। सेकंड कर्नाटिक वॉर शुरू होगा तब जब मर जाएंगे हमारे निजाम उल मुल्क असफ जाह। 1748 में ये मर जाएंगे दोस्तों। और 1748 में ही जैसे ही निजाम उल मुल्क असफ जाह मरेंगे, उस समय पे मराठा एक काम करेंगे। मराठास क्या करेंगे, चंदा साहिब को वो छोड़ देंगे। ये चंदा साहिब कौन था? चंदा साहिब था son in law of Dost Ali. Dost Ali का दामाद था ये। दोस्त अली कौन था? दोस्त अली एक समय पे नवाब ऑफ कर्नाटक था, ठीक है। अब दोस्त अली तो नहीं रहे, लेकिन चंदा साहिब थे। चंदा साहिब को मराठास ने छोड़ दिया। अब चंदा साहिब बोलेगा कि भैया ये जो नवाब ऑफ कर्नाटक की गद्दी है ये मेरी है। चंदा साहिब का ये बोलना है कि ये जो नवाब ऑफ कर्नाटक है ये मैं बन सकता हूं। लेकिन एक्चुअली में हुआ क्या, देखिए यहां पे आप दो पावर स्ट्रगल्स बनेंगी। एक तरफ आप लिख लीजिए इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी और एक तरफ लिख लीजिए फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी। जैसे ही निजाम उल मुल्क असफ जाह मरेंगे, उनका जो बेटा था उसका नाम था नसीर जंग। वैसे तो उनके बहुत बेटे थे, उनका बेटा था नसीर जंग। नसीर जंग बैठ जाएगा गद्दी पर, ओके। वहीं पे निजाम उल मुल्क असफ जाह का ग्रैंडसन होगा मुजफ्फर जंग। मुजफ्फर जंग बोलेगा कि भाई मैं बैठूंगा गद्दी पे, ये नजीर जंग कैसे बैठ गया? तो नजीर जंग ने बोला मैं तो नवाब का बेटा हूं इसलिए मैं बैठ गया। तो मुजफ्फर जंग बोलेगा नहीं, मुझे मुगल एम्परर ने डेक्कन की गवर्नरशिप दी है, तो अगर मुझे मुगल एम्परर ने डेक्कन की गवर्नरशिप दी है तो इस गद्दी पे मैं बैठूंगा। यानी कि ये जो हैदराबाद का नवाब की जो गद्दी है ना, जैसे पहले असफ जाह बैठ रहे थे, इसमें मैं बैठूंगा। तो यहां पे एक बवाल मच जाएगा। नजीर जंग जो कि बेटा था आपका निजाम उल मुल्क असफ जाह का, वो गद्दी पे बैठा। इसके रूल को चैलेंज किया मुजफ्फर जंग ने। मुजफ्फर जंग निजाम उल मुल्क असफ जाह का पोता था। मुजफ्फर जंग ये बोल रहा था कि मुझे मुगल गवर्नर ने अपॉइंट किया है, एज अ मुगल एम्परर ने अपॉइंट किया है as a governor of Deccan, तो मैं बैठूंगा गद्दी पे। तो दो क्लेम्स आ गए गद्दी पे इस समय पे। वहीं पे आप देखोगे फ्रेंड्स कि अनवरुद्दीन था नवाब ऑफ कर्नाटक, ठीक है। तो Anwaruddin was the Nawab of Carnatic.
चंदा साहब को जब रिलीज किया मराठास ने, चंदा साहब ने बोला कि भाई मैं दामाद हूं दोस्त अली का, और दोस्त अली पहले था नवाब ऑफ कर्नाटक, तो भाई मुझे मिलनी चाहिए नवाब ऑफ कर्नाटक की गद्दी। ओके, तो अब देखिए नवाब ऑफ कर्नाटक की गद्दी के लिए लड़ रहे हैं अनवरुद्दीन और चंदा साहिब, और डेक्कन की गवर्नरशिप यानी कि आप समझ लीजिए हैदराबाद का स्टेट था जिसपे असफ जाह बैठते थे, असफ जाह रूल करते थे, उस स्टेट पे रूल करने के लिए दो लोग लड़ रहे हैं, एक है नसीर जंग, दूसरा है मुजफ्फर जंग। यहां पे एक ग्रुपिंग बन गई, पावर ग्रुप्स बन गए। नजीर जंग और अनवरुद्दीन को सपोर्ट, सपोर्ट कर रही थी ईस्ट इंडिया कंपनी, इंग्लैंड वाली English East India Company support कर रही थी नजीर जंग अनवरुद्दीन को, और फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी ने सपोर्ट किया मुजफ्फर जंग और चंदा साहिब को। और पावर स्ट्रगल शुरू कर दी। एक्चुअली में लड़ाई हो रही थी इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में और फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में। तो काफी तगड़ा सा यहाँ पे बवाल समझ गया दोस्तों। यहां पे देखिए फ्रेंच की फोर्सेस, मुजफ्फर जंग की फोर्सेस और चंदा साहिब की फोर्सेस मिलेंगी, एक बैटल होगा जिसको बोला जाता है बैटल ऑफ अंबूर। ये battle of Ambur present day Vellore के पास हुआ था 1749 में। और इस बैटल में होता क्या है दोस्तों, इस बैटल में मृत्यु हो जाती है अनवरुद्दीन की। ये अनवरुद्दीन जो नवाब ऑफ कर्नाटक था वो जाता है मर। इस अनवरुद्दीन का बेटा था मुहम्मद अली, मोहम्मद अली वलाजाह भी बोलते हैं इसको, आप विकिपीडिया में इनके बारे में पढ़ सकते हैं। इसका बेटा था मोहम्मद अली। अब शुरुआत में तो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी गई जीत, ओके, तो जैसे ही फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी जीत गई तो भाई नजीर जंग को हैदराबाद की गद्दी से हटा दिया गया और वहां पे बैठा दिया गया मुजफ्फर जंग को। तो मुजफ्फर जंग बैठ गया हैदराबाद की गद्दी पे और नवाब ऑफ कर्नाटक कौन बन गया, वो बन गया चंदा साहब, क्योंकि ऑब्वियसली बात है अनवरुद्दीन तो मर चुका था, ओके। और ये जो इसका बेटा था अनवरुद्दीन का, मोहम्मद अली, ये त्रिचुनोपोली नाम की एक जगह है, वहां पे फंस गया, त्रिचुनोपोली। अब देखिए कैसी सिचुएशन बन रही है। ये त्रिचुनोपोली प्रेजेंट डे त्रिची है। त्रिचुनोपोली में एक फोर्ट था, ये त्रिचुनोपोली कर्नाटक के अंदर में आता था। अब कर्नाटक पे कब्जा हो गया किसका, चंदा साहिब का, जो कि चंदा साहिब फ्रेंच की तरफ था। लेकिन इस त्रिचुनोपोली के अंदर एक फोर्ट था जिसको बोलते हैं फोर्ट ऑफ त्रिचुनोपोली। तो ये मोहम्मद अली उस फोर्ट ऑफ त्रिचुनोपल्ली में छुप के बैठ गया। चंदा साहिब ने बोला कि जब तक मैं इस मोहम्मद अली को मार नहीं दूंगा तब तक मैं शांति से बैठूंगा नहीं। तो चंदा साहिब ने बोला कि मुझे इस मोहम्मद अली को मारना है। चंदा साहिब अपनी फोर्सेस को लेकर निकल गया और त्रिचुनोपोली के फोर्ट के बाहर बीड़ा डाल के बैठ गया। वहां बैठ गया, कहता है जब ये मोहम्मद अली निकलेगा इसको मार दूंगा, इसको मैं नहीं छोड़ सकता। चंदा साहिब का राज आ गया था यहाँ पे।
और एक समय के लिए लगा कि भाई फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी जीत गई है और इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी हार गई है। लेकिन यहाँ पे चीज़ें बदलेंगी और एक कैरिज्मेटिक पर्सनालिटी की एंट्री होगी जिसका नाम है रॉबर्ट क्लाइव। फ्रैंकोइस डुप्लिक्स में दिमाग था तो रॉबर्ट क्लाइव उसके भी पापा थे। बहुत ही ज़्यादा क्लेवर, बहुत ही ज़्यादा चालाक। उस समय पे केवल ये एक फैक्टर था इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी में। फैक्टर एक्चुअली एक ऑफिसर होता है दोस्तों, ठीक है? Factor is basically an officer. ये एक छोटे लेवल का ऑफिसर होता है, बड़े लेवल का ऑफिसर नहीं होता है। It is a small post in English East India Company. मतलब किसी एक लोकल कमांड का उसको हेड बना दिया या किसी एक लोकल छोटी सी ट्रेडिंग पोस्ट का हेड बना दिया, तो ये फैक्टर्स होते थे। तो उस समय फैक्टर था रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव ने एक आइडिया पुट किया किसके सामने? रॉबर्ट क्लाइव ने एक आइडिया पुट किया उस समय पे जो ब्रिटिश गवर्नर थे मद्रास के, सॉन्डर्स, सॉन्डर्स के सामने। रॉबर्ट क्लाइव ने बोला कि ये जो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी जीत गई है और इस फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने पौंडीचेरी के आसपास के इलाके को हथिया लिया है, ओडिशा कोस्ट में मसूलीपट्टनम को हथिया लिया है, इनको सबक सिखाना पड़ेगा। और हम ये जो सपोर्ट कर रहे थे अनवरुद्दीन को, अनवरुद्दीन को मार दिया गया, ये इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की डिफीट है, तो हमें कुछ करना पड़ेगा। तो सॉन्डर्स ने बोला क्या करें? तो रॉबर्ट क्लाइव ने बोला एक काम करते हैं, त्रिचिनोपोली में मोहम्मद अली अंदर फंसा हुआ है। मोहम्मद अली किसका बेटा था दोस्तों? अनवरुद्दीन का बेटा था। तो मोहम्मद अली त्रिचिनोपोली में अंदर फंसा हुआ है और त्रिचिनोपोली के बाहर अपनी फोर्स लेके बैठा है कौन? चंदा साहिब, ताकि वो उसको मार दे। लेकिन चंदा साहिब की जो कैपिटल है आरकोट, आरकोट का किला खाली पड़ा है, आरकोट का जो फोर्ट है खाली पड़ा है। हम एक काम करते हैं, इस आरकोट के फोर्ट पे अटैक कर देते हैं और आरकोट के फोर्ट पे अटैक कर देंगे, इसको कब्जा लेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है चंदा साहिब आरकोट के फोर्ट को बचाने के लिए आएगा। ये आइडिया दिया रॉबर्ट क्लाइव ने सॉन्डर्स को। सॉन्डर्स ने बोला ओके गो अहेड। और रॉबर्ट क्लाइव ने क्या किया, लगभग 210 सोल्जर्स को लेके, 300 सेपॉयस को लेके और 6 नॉन मिलिट्री ऑफिसर्स को लेके रॉबर्ट क्लाइव निकला आरकोट के लिए। और रॉबर्ट क्लाइव ने यहां बहुत तगड़ा दिमाग लगाया। रॉबर्ट क्लाइव ने जैसे ही वो आरकोट पहुँचने वाला था, उसने हवा फैला दी अपने एजेंट्स के थ्रू, और वो हवा पहुँची आरकोट में। आरकोट का जो किला था ना, जो चंदा साहिब के कंट्रोल में था, उसके अंदर हजार सोल्जर्स थे। और ये देखिए कितने सोल्जर्स को लेके आ रहे हैं, लगभग 500 सोल्जर्स को। उन हजार सोल्जर्स को यह पता चला, अफवाह उड़ी कि भाई बहुत बड़ी आर्मी आ रही है ब्रिटिश की, तो ये हजार सोल्जर्स आरकोट छोड़ के भाग गए। इन्होंने कहा भागो भाई, अपनी अपनी जान बचाओ, कौन मरेगा इस चंदा साहिब के पीछे। ये भाग गए। और रॉबर्ट क्लाइव ने आराम से ये जो फोर्ट ऑफ ऑर्केट था इस पे कब्जा कर लिया। तो आरकोट के फोर्ट पे आराम से कब्जा हो गया किसका? रॉबर्ट क्लाइव का। अब चंदा साहिब को लगा कि ये क्या हो गया। चंदा साहिब सो कॉल्ड रूलर थे, आपके आरकोट के। लेकिन चंदा साहब की कैपिटल थी, Chanda Sahib was the ruler of, आप कह सकते हैं कि ये Arcot, he was the ruler of Carnatic, Carnatic की कैपिटल थी आरकोट, पर आरकोट की कैपिटल का जो किला था उस पर तो कब्जा करके बैठ गए रॉबर्ट क्लाइव। तो अपने किले को बचाने के लिए चंदा साहब वापस दौड़ेगा, और रॉबर्ट क्लाइव को पता था कि अपने किले को बचाने के लिए चंदा साहब वापस आएगा। चंदा साहिब चार हजार लोगों को लेके आरकोट के किले के बाहर आके खड़ा हो गया। तिरपन देश की उसने सीज रखी, कब से लेके कब तक? सितंबर तेईस से लेके नवंबर चौदह तक। अब आप लोग सोचोगे तिरपन दिन तक बाहर करता क्या रहा ये चंदा साहिब? देखिए, फोर्ट को भेदना, किसी भी फोर्ट को तोड़ के अंदर घुसना एक बहुत मुश्किल काम होता है। फोर्टिफिकेशन क्यों किया जाता था इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पोस्ट का? मैं पिछले कई वीडियोस में आपको फोर्टिफिकेशन के बारे में बता चुका हूं। फोर्टिफिकेशन का मतलब था कि बड़ी बड़ी दीवारों को बना दो और ऊपर तोप लेके खड़े हो जाओ, अंदर कोई घुस ही नहीं पाएगा, क्योंकि आप हाइट पे हो तो आपके पास एडवांटेज है। आप ऊपर से नीचे तोप बजाओ, नीचे वाले कुछ कर ही नहीं पाएंगे, क्योंकि नीचे जो इंसान है, जो नीचे फोर्स है, वो हमेशा डिसएडवांटेज में हुई थी, डिसएडवांटेज में रहेगी। जो कारगिल का बैटल हुआ था उसमें हमारी फोर्सेस इसीलिए डिसएडवांटेज थी क्योंकि पाकिस्तानी सोल्जर ऊपर बैठे थे और इंडियन सोल्जर्स नीचे थे। तो जो ऊपर है, ऊंचाई पे है, घेरा हुआ है, वो हमेशा एडवांटेज पे रहेगा। तो यहां पे रॉबर्ट क्लाइव अंदर थे इस फोर्ट के, सीज को होल्ड करके रखा था, और बाहर चंदा साहब बैठा हुआ था तिरपन दिन से। रॉबर्ट क्लाइव को यह पता था कि मेरी मदद करने के लिए लोग आ रहे हैं। तो भाई आप देखोगे मराठा चीफ थे मुरारी राव, उसने अपनी सेना भेजी, मैसूर ने, थंजौर ने, सबने अपनी सेना भेजी। किसकी मदद के लिए? रॉबर्ट क्लाइव की मदद के लिए। किसकी मदद के लिए? त्रिचुनोपोली की मदद के लिए। और जब पता चला चंदा साहिब को कि पीछे से रीइंफोर्समेंट आ रही है, चंदा साहिब फ्रांस के जनरल लॉ के साथ भाग के श्रीरंगम के आइलैंड में छुप गया। लेकिन उसको ढूंढ निकाला मोहम्मद अली ने। मोहम्मद अली फिर छूट गया। मोहम्मद अली को गुस्सा था चंदा साहिब पे, क्योंकि उसके पिताजी अनवरुद्दीन को मार दिया गया था। मोहम्मद अली जैसे ही चंदा साहिब को पकड़ेगा, वो चंदा साहिब को एग्जीक्यूट कर देगा, चंदा साहिब यहीं मार दिए जाएंगे। अब क्या हो रहा था, इतने बैटल्स के चलते, इतनी लड़ाई के चलते French Company का काफी सारा पैसा खत्म हो रहा था इंडिया में। तो ये भाई फ्रेंच अथॉरिटीज को अच्छा नहीं लगा। डुप्लेक्स की जो पॉलिसी थी पॉलिटिकल कंट्रोल की, ये उनके फ्रेंच पॉलिटिकल मास्टर्स को पसंद नहीं आई। एक्चुअली क्या बात हुई दोस्तों कि फ्रेंच के काम में, फ्रेंच की फंक्शनिंग में, फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की फंक्शनिंग में वहां के पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स का, किंग का एक बहुत मेजर रोल था, जबकि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी अपने काम में ऑटोनॉमस थी। तो एंड में होगा क्या कि भाई डुप्लेक्स को वापस बुला लिया जाएगा, और डुप्लेक्स जब वहां पहुंचेगा ना, उसके ऊपर केस वेस चल जाएगा, वो काफी गरीब होकर मरेगा डुप्लेक्स। ओके, डुप्लेक्स को वापस बुला लिया गया। 1754 में डुप्लेक्स वापस चला गया फ्रांस, और डुप्लेक्स की जगह कौन आएगा एज अ फ्रेंच गवर्नर? वो आएगा गोदेहू, G O D E H U. तो गोदेहू आते ही क्या करेगा, इंग्लिश के साथ एक ट्रीटी साइन करेगा।
और इस ट्रीटी में यह लिखा जाएगा कि जब ये ट्रीटी साइन हो रही, जिसके पास जो जो टेरिटरी है वो अपनी उसी उसी टेरिटरी में रहेगा और अब किसी भी तरीके की कोई लड़ाई नहीं होगी दोनों के बीच में। तो अब आप देखेंगे कर्नाटक में जो मोहम्मद अली था वो राजा बन जाएगा, चूंकि उसने चंदा साहिब को मार दिया था। और हैदराबाद में आपको पता है मुजफ्फर जंग गद्दी पे बैठा था, मुजफ्फर जंग मर गया। उसके बाद सलाबत जंग, जो कि चौथा बेटा था आपका निजाम उल मुल्क असफ शाह का, तो सलाबत जंग को गद्दी पे बैठाया किसने? फ्रेंच ने। ओके, तो फ्रेंच कंट्रोल रहा आपका हैदराबाद में और आपका कर्नाटक में कंट्रोल आ गया इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का। इस तरीके से शुरू खत्म हुआ आपका सेकेंड कर्नाटिक वॉर दोस्तों। आई होप आपको पूरी तरीके से चीज समझ में आई होगी, इंटरेस्टिंग लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। अगली वीडियो में शुरू करूंगा थर्ड कर्नाटिक वॉर से।